तो दोस्तों अगर आपके पास कोई भी मोटो कंपनी का फ़ोन है, मोटोरोला कंपनी का फ़ोन है और उस फ़ोन में दोस्तों आप जो है font style को चेंज करना चाहते हो थीम के साथ, तो कैसे चेंज करोगे font style, यही इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देखोगे ये हमारे फ़ोन का यहाँ पे font style है जो कि कंपनी का है, ठीक है, ओरिजिनल, ठीक है। अब हमें स्टाइल में चेंज करना है तो सिंपली इसी प्रकार से अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कीजिए और फिर यहाँ पे दोस्तों आपको मिलेगा एक ऑप्शन पर्सनलाइज, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करना है। अब दोस्तों अगर ओनली आपको फ़ॉन्ट चेंज करना है तो यहाँ पे फ़ॉन्ट का ऑप्शन है, देख सकते हो, और थीम के साथ में मैं आपको फ़ॉन्ट चेंज करके दिखाऊंगा तो थोड़ा सा अच्छा रहेगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे थीम का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे थीम आप नए बना सकते हो वॉलपेपर के साथ में, ठीक है। अब जैसे एग्जांपल बता दें, यहाँ प्लस का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जो आपको वॉलपेपर चाहिए अपना वॉलपेपर ले लीजिए। एग्जाम्पल तौर पे ये हमने वॉलपेपर अपना लिया, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे मिलेगा फ़ॉन्ट। अब यहाँ पे फ़ॉन्ट जो आपको चाहिए वो अपना सेलेक्ट करिए। हमें चाहिए फ़ॉन्ट मान लिया ये वाला, तो इसे हम ले लिए हैं, ठीक है। और उसके बाद में आ, सेव करना है आ, या ना सेव करें अभी। उसके बाद में कलर, यहाँ पे ये जो आइकन की कलर यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल का आता है वो कलर भी यहाँ पे चाहो तो ये वाला अपना ले सकते हो, ये भी चेंज हो चुका है। और आइकन सेफ भी यहाँ पे जो चाहिए वो कर सकते हो, जैसे ये वाला चाहिए ये हम कर लिए। अब दोस्तों इसे हम यहाँ पे सेव करेंगे और ये वाला थीम हमारा बनके रेडी हो चुका है। इस पर क्लिक करोगे और जैसे दोस्तों आप क्लिक कर दोगे आपका सक्सेसफुली यहाँ पे लग चुका है। आप सीधा बैक जाओगे, देखोगे सेव के साथ में वॉलपेपर और आपका यहाँ पे दोस्तों फ़ॉन्ट यहाँ पे बैक जाएंगे, यहाँ पे फ़ॉन्ट भी आपका चेंज हो चुका है।